हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त वायु गुणवत्ता काफ़ी ज़्यादा खतरनाक स्थिति में है, क्योंकि वहाँ की AQI हज़ार दो हज़ार के आसपास है और ऐसे में चिंता वहाँ बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है। लेकिन अगर भारत की परिस्थिति देखें तो इससे कम भी नहीं है। भारत में भी इस वक्त AQI, खास करके दिल्ली NCR की बात करें तो लगातार तेरह दिनों से कहा जा रहा है कि AQI 400 के पार है और कुछ जगहों पर तो 600 से ऊपर है। तो जब हम AQI वायु गुणवत्ता की बात करते हैं और जब हम आंकड़े बताते हैं तो बहुत लोगों के जहन में ये सवाल उठता है कि आखिर ये जो बढ़ता हुआ आंकड़ा है इसका संदेश क्या है, कैसे ये शरीर को इम्पैक्ट करता है, कैसे आपको बीमार बनाता है। इसीलिए News 24 की टीम इस वक्त AIIMS में मौजूद है और मेरे साथ है प्रोफेसर डॉक्टर करण मदान, जो कि बहुत जाने माने पल्मोनोलॉजिस्ट हैं। आइए सीधे उनका रुख करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है News 24 पर आपका। जैसा मैंने कहा सर, परिस्थिति पाकिस्तान की हो भारत की हो, पाकिस्तान की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, भारत भी उसी ओर अग्रसर दिख रहा है। ऐसे में सवाल ये कि इसको कैसे समझा जाए कि AQI इतना, मतलब क्या स्थिति है?
देखिए, बहुत ही चिंताजनक स्थिति है। जो जहाँ तक हम बात करें AQI, AQI एक मापदंड है जो हमें बताता है कि हमारी वायु कितनी प्रदूषित है। और अगर आप बात करें एक साफ स्वच्छ हवा की जिसमें जो हमारे सेहत के लिए अच्छी होती है, उससे ये जो आजकल जो लेवल है वो कम से कम आप देखें 15 से 20 गुना ख़राब है, जो कि बहुत ही चिंताजनक विषय है। जब आप हेल्थ पे और हमारे सेहत पे इसके प्रभाव की बात करें तो हमारे शरीर का कोई भी अंग ऐसा नहीं है जो कि एयर पोल्यूशन के प्रभाव से बचा हुआ है। तो देखिए, ये जो लेवल्स होते हैं ये काफ़ी सेहत के लिए हानिकारक हैं। जिनको सांस की तकलीफ़ है मरीज़ों को, जो हमारे हार्ट के पेशेंट्स हैं और जो छोटे बच्चे हैं और जो वृद्ध आयु के लोग हैं, उनके लिए ये चीज़ काफ़ी चिंताजनक होती है। जो स्टडीज़ हैं वो ये भी देखती हैं कि थोड़ा सा लेवल भी एयर पोल्यूशन का जब बढ़ता है उससे सेहत पे प्रभाव पड़ता है। और हमने भी कुछ स्टडीज़ की थी, AIIMS में भी स्टडी की थी, जिसमें हमने ये देखा कि अगर हम दिन दिन पर दिन की बात करें और वायु प्रदूषण जैसे चेंज होता है, उसी तरह हमने देखा कि इमरजेंसी में जो हमारे मरीज़ आते हैं उनका भी नंबर उसी के हिसाब से सांस की तकलीफ़ के मरीज़ों का बढ़ जाता है। आज के दिनों की मैं बात करूं तो हमारे बहुत सारे मरीज़ जिनको अस्थमा, COPD, सांस की तकलीफ़ है, उनका नंबर काफ़ी बढ़ गया है। और हम देखें 15 से 20 परसेंट और उससे भी ज़्यादा थोड़ा इंक्रीज़ हम देख रहे हैं जो ऐसे मरीज़ हमारे पास आ रहे हैं।
जी, तो सर अगर AQI हज़ार हो, दो हज़ार हो, ऐसी स्थिति में मौत भी हो सकती है? ये एक बहुत ऐसी स्थिति है जिसमें आंकड़ा मरने वालों का बढ़ सकता है।
देखिए, इसको हम डायरेक्टली इस तरह से एक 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 इंडिविजुअल की बात करें उस तरह कहना मुश्किल है, लेकिन अगर आप एक बड़े स्तर पे बात करें तो एयर पोल्यूशन जो है वो एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर है, जो हम कहते हैं कि ओवरऑल हेल्थ पे और मोर्टेलिटी रेट पे भी एक, क्योंकि उससे काफ़ी सारे जो बीमारियां होती हैं और डिजीज़ होते हैं उनका नंबर बढ़ जाता है। अगर मैं बीमारियों की बात करूं तो एस्थमा, COPD, या जहाँ तक कि लंग कैंसर, थोड़ा डायबिटीज़, बाकी भी कई चीज़ों पे एसोसिएशन देखा हुआ है। कुछ स्टडीज़ ने ये भी दिखाया है कि अगर एयर पोल्यूशन का एक्सपोजर गर्भवती महिलाओं को ज़्यादा हो तो उनके बच्चों का भी जो बर्थ वेट है उससे भी उसके कम होने का रिस्क है। तो आप ये समझिए कि जब हम ये कह पा रहे हैं कि एयर पोल्यूशन का सारे अंगों पे एक तरह से असर पड़ता है, बीमारियाँ बढ़ती हैं, तो इनडायरेक्ट जो उसका प्रभाव है वो हेल्थ पे, मोर्टेलिटी रेट जो हम कहते हैं, मृत्यु दर, उन सब चीज़ों पे भी पड़ता है।
तो जब इस तरीके की स्थिति होती है तो क्या ऐसी स्थिति जब AQI इतना ज़्यादा बढ़ जाए, इसे इमरजेंसी के तौर पर लेना चाहिए, चाहे वो सरकार के तौर की तरफ से हो या फिर आम लोग भी इसको समझें और उसमें सतर्कता बरतें? आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
देखिए, ज़रूरी है सतर्कता बरतना, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको पता है कि उनकी तकलीफ़ें इन दिनों में बढ़ जाती है। अब हमारे कई ऐसे मरीज़ हैं जिनको अस्थमा है, सीओपीडी की तकलीफ़ है। वो मरीज़ हमको आके बताते हैं जब बार-बार हर साल आते हैं कि इन दिनों में हमारी जो तकलीफ़ है बढ़ जाती है, अस्थमा का अटैक बढ़ जाता है, इन्हेलर लेने की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। हमारे पास जो लोग भर्ती होते हैं इन प्रॉब्लम्स की वजह से, जिनको अस्थमा अटैक कहते हैं, सीओपीडी अटैक कहते हैं, उनका नंबर भी बढ़ जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हेल्थ पे, हमारे सेहत पे इसका असर पड़ता है। और जहाँ तक रहे हम इसके बचाव की बात करें तो जिन लोगों को सांस की तकलीफ़ इन दिनों बढ़ती है और पहले से सांस की बीमारी है, वो अपने इन्हेलर और अपनी दवाइयाँ रेगुलरली लें। जब जब AQI बहुत ख़राब है, लेवल्स बहुत ज़्यादा हैं, हाल ख़ास करके सुबह के समय और शाम के समय हम देखते हैं कि लेवल ज़्यादा रहते हैं, तो उस वक्त हाँ, भारी व्यायाम या एक्सरसाइज बाहर के वातावरण में थोड़ा अवॉइड करें। जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है और उनको अस्थमा का या सांस की तकलीफ काफ़ी बढ़ जाती है, उन कुछ सिलेक्टेड मरीज़ों में हम कहते हैं कि वो थोड़ा एयर प्योरीफायर का प्रयोग अपने एक क्लोज रूम में कर सकते हैं। बाहर हम सबके लिए नहीं कहते, क्योंकि ये जो है बहुत ही कारगर चीज़ें नहीं होती, क्योंकि अगर आपके खिड़कियाँ और डोर खुले हैं तो वो इतना कारगर नहीं है। तो मेन चीज़ ये है कि अपना हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, पानी खूब पिएँ, खाना ठीक से खाएँ, और अगर आपको सांस की तकलीफ़ है तो अपनी दवाइयाँ नियमित रूप से लें।
ये भी कहा जाता है डॉक्टर कि जो लोग नॉन स्मोकर हैं उनको इस स्थिति में जब एक्सपोज होते हैं तो वो कहते हैं 40 और 100 सिगरेट के बराबर उनका लंग खराब होता है। क्या इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, जो हम सिगरेट की बात करें, जो जलता हुआ जो जिस पे जैसे खाना बनाते हैं कई बार हमारे गाँव में लोग, जिसको हम बायोमास कहते हैं, जैसे आप उपला समझ लीजिए, लकड़ी समझ लीजिए, इन सब चीज़ों से एयर पोल्यूशन और पार्टिकुलेट मैटर उत्पन्न होता है। तो एक तरह से आप देखें तो वो भी एक पार्टिकुलर पोल्यूशन है, स्मोकिंग से भी पोल्यूशन है, उससे भी पोल्यूशन है, और ये जो वातावरण का पोल्यूशन है वो भी एक तरह का पोल्यूशन है। हालांकि कुछ जो उसमें कंपोजिशन या वो होते हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन हाँ, जो पार्टिकुलेट मैटर और जो पोल्यूशन जो हम इनहेल करते हैं वो सेम तरह की चीज़ होती है। तो इसीलिए उसको ये कहना कि कितने के बराबर है वो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन हेल्थ के जो इफ़ेक्ट हैं वो इतनी जब ख़राब AQI है तो वो उस उतनी उतने मतलब हेल्थ के इफ़ेक्ट्स काफ़ी हैं उस पर।
जी, अंतिम सवाल मैं करूंगी, चूंकि खास करके दिल्ली एनसीआर में रहने वाले लोग इस वक्त पोल्यूशन को बहुत बुरी तरीके से झेल रहे हैं, दिल्ली एनसीआर में रहने वाले लोग को क्या कहेंगे, क्योंकि आंकड़ा इस वक्त 600 के आसपास जा रहा है?
देखिए, अभी हम यही कह सकते हैं क्योंकि एक तो हमारी हवा में है और हवा से देखिए हमको सांस तो लेना ही है, तो उसको हम पूरी तरह से बचाव तो नहीं कर सकते जब तक कि एयर पोल्यूशन के लेवल को ही कम ना किया जाए। तो देखिए, जो सबसे बड़ी चीज़ है वो तो यही है कि एयर पोल्यूशन का लेवल हमारे यहाँ कम हो, ये जो प्रॉब्लम हर साल होती है ये हमको ना झेलनी पड़े। जहाँ तक कि हम बात करें या वो कि क्या हम सावधानी बरत सकते हैं, तो जिन लोगों को सांस की तकलीफ़ है वो हमारे लोग अपनी दवाइयाँ आराम से नियमित समय पे लें, इन्हेलर नियमित समय पे लें, पानी खूब पिएं, अपना एक खान खान पान ठीक से रखें, एक बैलेंस डाइट लें। और हम ये भी देखते हैं कुछ हेल्दी लोग जिनको पहले सांस की तकलीफ़ नहीं भी रही, वो भी इन दिनों में कई बार खांसी की तकलीफ़ लेके आते हैं। वो ये बताते हैं कि उनकी खांसी ठीक नहीं हो रही है। कई बार हमको उन लोगों को भी अस्थमा की तरह ट्रीट करना पड़ता है। तो यही कहेंगे कि अगर सांस की आपको तकलीफ़ हो रही है तो जब AQI बहुत ख़राब है तो बाहर अपना व्यायाम या एक्सरसाइज, हैवी एक्सर्शन को अवॉइड करें और सावधानी बरतें और सेहतमंद रहें।
जी, जाते जाते एक सवाल और जहन में उठा है कि मास्क को लेकर भी बहुत लोगों में बहुत सारा कंफ्यूजन भी है कि नॉर्मल मास्क लगाएं, एन नाइन्टी फाइव लगाएं, उसको लेकर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, मास्क का एक ये है कि मास्क हम ये नहीं समझ सकते कि एक बहुत ही वो कारगर उपाय है, क्योंकि जो नॉर्मल मास्क होता है, हम जो सर्जिकल मास्क कहते हैं या कपड़े का मास्क कहते हैं, कपड़े का मास्क और ये सर्जिकल मास्क इफ़ेक्टिव नहीं है वो इतने सूक्ष्म कणों को फ़िल्टर करने के लिए। तो वो लगाना आपको पोल्यूशन से बहुत ज़्यादा नहीं प्रोटेक्शन देगा। जहाँ तक हम बात कहते हैं एन नाइन्टी फाइव मास्क की, वो मास्क कारगर होते हैं, लेकिन उनको पहन के हर वक्त पहनना और स्पेशली उनको पहन के व्यायाम करना बहुत ही मुश्किल है और कई बार वो खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि अगर आप एक पूरा सील्ड मास्क पहने हुए हैं जो टाइट है और उसमें आप दौड़ रहे हैं तो वो आपको परेशानी भी दे सकता है। तो हम ये कहेंगे कि मास्क रूटीनली यूज़ करना एक बहुत कारगर उपाय नहीं है, लेकिन हाँ, जिन मरीज़ों को बहुत सांस की तकलीफ़ रहती है, उनको पता है कि बाहर जाने से उनका ये सांस का अटैक या अस्थमा का अटैक बढ़ जाता है, वो मरीज़ अपने लिए सिलेक्टिव रूप से इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि सबको मास्क पहनना चाहिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो बहुत ही बारीकी से बताया कि इस वक्त क्या स्थिति है, कैसे अपना बचाव करना है, क्योंकि जो स्थिति इस वक्त दिल्ली एनसीआर में बनी हुई है, आने वाले समय में और स्थिति खराब हो सकती है, क्योंकि मौसम विभाग ये साफ कह रहा है कि ठंड बढ़ेगी, हवा की गति कम हो जाएगी, तो पोल्यूशन भी बढ़ेगा। तो इसीलिए डॉक्टर की बात मानिए, सुनिए, समझिए और अपने आप को बचाइए। कैमरा पर्सन संजय राहुल के साथ पल्लवी झा, दिल्ली News24.
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.